हम लोग टूजडे नाइट आय थे मेरे को लिकेज की प्रॉब्लम आगी थी नाइन मंस कंप्लीटिट थे मेरे और मुझे पेन बिल्कुल नहीं था और तीन बजे में एडमेट हुए थी और उसके बाद उन्होंने मुझे मतलब अराम से देखना शुरू किया और उनको लगा चित्रा सेट्या मैं ने दवाई दी इंटर्नल ताकि मेरे को फिर पेन उठे उससे भी कुछ नहीं हुआ और मेरे को था कि अब लीकेज भड़ रही है तो शायद मेरा सिजेरियन ही होगा लेकिन फिर वो बहुत पुशक पुश किया उन्होंने मुझे मुझे मोटिवेट कर करते रहे और उसके बाद लेकिन फिर उन्होंने मुझे दर्द कर ही दिया कि नहीं नॉर्मल डिलिवरी हो जाए और मुझे तीन बए तक का टाइम दिया और उसके बाद भी दर्द में ज्यादा कुछ ज्यादा फरक नहीं पड़ा था बच्चा नीचे आई ही नहीं रहा थ मेरा फिर उन्होंने मुझे दीर दीर मोटिवेट करना शुरू किया हम चारवे तक मैं देह रहे हैं प्लीज फिर पांच बजे तक पांच बजे इवन मैं रोने लग गए थी कि नहीं कि अब बस कर दो मेरा सेजेरियन मैंने खुद उनको बोल दिया था मेरे हजबं भी और म इसके अब मैंने उन पे बहुत चिलाए कि बस अब कर दो क्योंकि उस तरह मेरे को बहुत दर्द हो रहे थे और बच्चा नीचे नहीं आ रहा था इंप्रूब्मेंट होई नीरी थी उसका सर नीचे नहीं आ रहा था फिर फैनली नाम नी पता कौन सी मैं थी उन्होंने और उससे बहुत जादा मोटिवेट करके उन्होंने कराई कि मैं नहीं कर रहे थी और पहुने आठ बजे मेरे को पॉटी का प्रेशर आया और वो डिलीवरी रूम में ले गए थे मुझे तो आठ बजे से सब 8-14 पर ये हो गया और नॉर्मल डिलीवरी जो हमने सोची भी न नहीं रहा था हमारा तो वो शयद एक घंडे का जो मोटिवेशन था ना 6-7 वाला वो बहुत तगड़ा था वो मैम का नाम मुझे नहीं पता मैंने बाद में इस्पेशली थेंक्यू बोला था उनने बहुत ज़्यादा मोटिवेट किया मुझे थे हॉस्पीटल के सारा हॉस पूछना शुरू करती हूं तो satisfied fully satisfied खाना वाना में सब बहुत बढ़िया सब कुछ बहुत अच्छा है कोई प्रॉब्म में तो कोई नहीं आई थेंक्यू थेंक्यू